नमस्कार, आदर्श शिक्षण संस्थान की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज हम पाठ पाँच पदार्थों का पृथक्करण पढ़ेंगे। पृथक्करण यानी होता है किसी भी वस्तु को अन्य वस्तु से अलग करना, पृथक यानी अलग करना। तो हम पदार्थों को किस किस विधि द्वारा अलग करते हैं, क्यों अलग करते हैं, इसके बारे में इस पाठ में पढ़ेंगे। हमारे दैनिक जीवन में हम ऐसे बहुत से उदाहरण देखते हैं जिनमें हम पदार्थों के किसी मिश्रण से पदार्थों को पृथक करते हुए देखते हैं। चाय बनाते समय चाय की पत्तियों को द्रव से चालनी द्वारा पृथक किया जाता है। जैसा कि चित्र में दिख रहा है, यहाँ पर इस इस जो केतली है इसमें चाय है और ये जो छलनी है इसके द्वारा हम जो चाय तो छान रहे हैं जो कप में आ जाएगी और जो चाय की पत्ती है वो इस छलनी के द्वारा हम इसको पृथक कर लेते हैं, क्योंकि यह हमारे लिए क्या है, अनुपयोगी है, इसलिए हम इसको पृथक करके बाहर निकाल देते हैं। उसी प्रकार से ये जो चित्र दिखाई दे रहा है इसमें से जो दही है उसमें से हम मक्खन को क्या करते हैं, बाहर निकाल लेते हैं और मक्खन का उपयोग करते हैं और छाछ का भी उपयोग करते हैं। फसल कटाई के पश्चात अनाज को भूसे से पृथक करते हैं। जो फसल की कटाई होती है तो अनाज को भी क्या करते हैं, जो भूसे हैं, छोटी डंडियां हैं, पत्ते हैं, उनसे भी हम अलग करते हैं। मक्खन को पृथक करने के लिए दूध या दही का क्या करते हैं, मंथन करते हैं। जैसा कि हमने अध्याय तीन में सीखा है कि रेशों से बीजों को पृथक करने के लिए हम कपास को ओटते हैं और हमने सीखा था जो कपास को ओटते हैं उस समय जो कपास के बीज होते हैं बिनौले, उनको कपास के रेशों से कंकतन के द्वारा जो है पृथक किया जाता है, क्योंकि अगर हम उन बीजों को अलग नहीं करेंगे तो जो रेशे हैं उनसे हम धागा नहीं बना पाएंगे। कदाचित आपने नमकीन दलिया पोहा खाया होगा। यदि आपने यह पाया है कि होगा कि इसमें मिर्ची है तो खाने से पहले उन्हें सावधानी पूर्वक बाहर निकाल दिया होगा। आप में से बहुत से भैया बहन होंगे जो विभिन्न प्रकार की सब्जियों में से कोई मिर्ची निकालता होगा, कोई टमाटर, कोई धनिया, क्योंकि आपको वह जो चीज़ें हैं खाने में पसंद नहीं है, इसीलिए आप उन उसी सब्जी से या उस खाने की सामग्री से उसको पृथक कर देते हैं ताकि आप आसानी से क्या कर सकें, उस सब्जी का उपयोग कर सकें।
यदि आपको एक टोकरी में आम और अमरूद भर दिए जाएँ और आपसे इन्हें पृथक करने के लिए कहा गया है तो आप क्या करेंगे? इसके लिए आप एक ही प्रकार के फलों को उठाकर किसी पृथक बर्तन में रख देंगे, है ना? क्योंकि दोनों फल आम और अमरूद है, दोनों का आकार अलग होगा, रंग अलग होगा, है ना? जिससे आप उसको पहचान लेंगे और दोनों को अलग अलग बर्तन में रखकर उन्हें पृथक कर देंगे, क्योंकि वो तो क्या है, बहुत ही बड़े हैं। अब ये जो आम और अमरूद है, इन्हें पृथक करना सरल प्रतीत होता है। क्यों? क्योंकि इनका आकार क्या है? बड़ा है। परंतु यदि पृथक किए जाने वाले पदार्थ आम या अमरूद की तुलना में बहुत छोटे हो तो उन्हें पृथक करने के लिए क्या करना होगा? कल्पना कीजिए, यदि आपको रेत और नमक का मिश्रण से भरा कोई ग्लास दिया जाता है तो मिश्रण से रेत के कणों को हाथ से बीनकर पृथक करने की सोचना भी असंभव है। अब जो नमक है वो भी क्या होता है, बहुत बारीक होता है और मिट्टी के कण भी क्या होते हैं, बारीक होते हैं। अगर हमें इनसे कह दे कि रेत और नमक को आप अपने हाथों के द्वारा पृथक करो तो ऐसा करना हमारे लिए संभव नहीं है। कॉलम दिया हुआ है जिसमें पृथक्करण प्रक्रम लिखा है, उद्देश्य जिसके लिए हम पृथक्करण करते हैं, पृथक्करण अवयवों को हम क्या करते हैं, यानी जिसको पृथक करना है उसका सामग्री दी गई है और उसमें से जो पृथक करेंगे, एक सामग्री को पृथक करेंगे या दोनों सामग्री को जो है वो उपयोगी है या अनुपयोगी है, उसके आधार पर उसको हम क्या करेंगे, पृथक करेंगे। अब दोनों सामग्री का उपयोग करेंगे या एक सामग्री का उपयोग करेंगे, ऐसा करके हमको इस सारणी को पढ़ना है और समझना है। इस सारणी में दिए गई सभी सामग्री जो है वो अस्त व्यस्त है, यानी ऊपर नीचे लिखी है, उसका हमें मिलान करना है। जैसे पहला है चावलों से पत्थर को पृथक करना। अब जो चावल है वो क्या है, उपयोगी है, और उसमें जो पत्थर है वो हमारे लिए क्या होंगे, अनुपयोगी होंगे। तो हम उसमें से इसको, इस वाले को इससे मिलान करेंगे। अनुपयोगी अवयवों को दूर करना, जो अनुपयोगी अवयव है पत्थर के रूप में, उनको हम क्या कर देंगे, दूर कर देंगे। और जब दूर करेंगे तो उस अवयव का हम क्या करेंगे, पत्थर को हम ठोस अवयव को फेंक देते हैं, यानी जो पत्थर हमने बीने हैं उनको हम बाहर फेंक देते हैं, क्योंकि वह हमारे लिए क्या है, अनुपयोगी है। अब दूसरा है मक्खन प्राप्त करने के लिए दूध का मत्थन करना। जब मक्खन है उसे प्राप्त करना है किससे, दूध का, तो दूध का हम क्या करेंगे, मंथन करेंगे। और जो इनका मंथन करेंगे तो उसको इससे मिलान करेंगे, देखो, क्योंकि दो भिन्न परंतु उपयोगी पदार्थों को पृथक करना। अब दूध भी हमारे लिए उपयोगी है और मक्खन भी हमारे लिए क्या है, उपयोगी है, तो दोनों ही उपयोगी पदार्थ है और उनको पृथक करना है। अब उपयोग के बाद हम उसका क्या करेंगे, हम दोनों अवयवों का उपयोग करते हैं। इनमें से क्योंकि जो चावल था उसमें से तो हमने पत्थर को क्या कर दिया था, बाहर फेंक दिया था, क्योंकि वो हमारे लिए अनुपयोगी था, जबकि दूध और मक्खन दोनों ही अवयव हमारे लिए उपयोगी है, तो इनका हम क्या करेंगे, उपयोग करेंगे। फिर तीसरा है चाय की पत्तियाँ पृथक करना। अब चाय की जो पत्ती है उसको पृथक करना, तो चाय तो हम पियेंगे और उसकी जो पत्ती है वो हमारे लिए उपयोगी नहीं है, तो हानिकारक अवयवों तथा अशुद्धियों को दूर करना और उस अशुद्धि को जब हम फिल्टर मतलब छान लेंगे तो उसको हम फेंक देते हैं। चाय पत्ती को रखते थोड़ी है वापस के चाय बनाएँगे, उनको हम क्या कर देंगे, फेंक देंगे। इस तरह से जो वस्तु है उसका पृथक करने के पश्चात वो हमारी उपयोगी है या हमारे लिए अनुपयोगी है, उसके आधार पर हम उसका उपयोग भी करते हैं या उसे फेंक देते। हम देखते हैं कि किसी पदार्थ का उपयोग करने से पहले हमें उसमें मिश्रित हानिकारक तथा अनुपयोगी पदार्थों को पृथक करने की आवश्यकता होती है। कभी-कभी हम उपयोगी पदार्थों को भी पृथक करते हैं जिनकी हमें अलग से उपयोग करने की आवश्यकता होती है। जैसा कि हमने किया था जैसा कि हमने किया था, दूध में से मक्खन निकाला या दही में से मक्खन निकाला, तो जो दूध भी उपयोगी है, मक्खन भी उपयोगी है, और दही का मत्थन करके जब मक्खन निकालेंगे तो छाछ भी उपयोगी होती है और मक्खन भी उपयोगी होती है। इसी तरह पृथक्करण के बाद हम ये देखते हैं कि जो मिश्रण है वो हमारे लिए हानिकारक है या उपयोगी है। पृथक किए जाने वाले पदार्थों के कणों के आमाप तथा द्रव्य भिन्न भिन्न हो सकते हैं। अब जैसा कि चाय है और उसकी चाय की पत्ती है, तो चाय के कण क्या होते हैं, छोटे होते हैं, और चाय की पत्ती के कण बड़े होते हैं, तो उनका आमाप और द्रव्य क्या होता है, अलग अलग होता है। द्रव्य यानी वो ठोस भी, जैसे चाय तो है द्रव है, और जो चाय की पत्ती है वो क्या होती है, ठोस होती है। ये पदार्थों की तीनों अवस्थाओं में होती है। कौन कौन सी अवस्था, ठोस अवस्था में भी होंगे, द्रव में भी होंगे और गैस में भी होंगे। इसीलिए हम किन्हीं पदार्थों के ऐसे मिश्रण का पृथक्करण कैसे करते हैं जिनके गुणधर्मों में अत्यधिक भिन्नता होती है, यानी इन पदार्थों को अलग करना उनके पदार्थ के गुणों के आधार पर, अवस्था के आधार पर कि कोई पदार्थ ठोस है या द्रव है या गैस है, उसके आधार पर हम उस विधि का चयन करते हैं कि हमको पृथक्करण के लिए कौन सी विधि काम में लेनी है।
पृथक्करण की विधियाँ। अब हम पदार्थों के पृथक्करण की कुछ साधारण विधियों का उल्लेख करेंगे। इनमें से कई विधियों का उपयोग आप अपने दैनिक क्रियाकलापों में करते होंगे। कि यहाँ पर आपको चित्र में दिख रहा है कि एक व्यक्ति है, उसके हाथ में थाली है और उसके पास में गेहूँ की अनाज की बोरी है और यह हाथों के द्वारा इसमें से देखो गेहूँ के दानों को एक साइड कर रहा है और जो कंकड़ है उसे बाहर अपने हाथों के द्वारा क्या कर रहा है, फेंक रहा है। तो इस तरह से जब अनाज को पृथक किया जाता है, जिसमें से कि अनाज के कणों को उसमें पाई जाने वाली अशुद्धियों से हाथों के द्वारा पृथक किया जाता है तो यह विधि हस्तचयन की विधि कहलाती है। हस्तचयन की इस विधि का उपयोग गेहूँ, चावल, दालों से कुछ बड़े मिट्टी के कणों, पत्थर तथा भूसे को पृथक करने में किया जा सकता है। ऐसी अशुद्धियों की मात्रा प्राय बहुत अधिक नहीं होती है। ऐसी स्थितियों में हस्तचयन द्वारा पदार्थों को पृथक करना एक सुविधाजनक विधि लगती है। में आ गई होगी। इसमें क्या करना है, अनाज के दानों को कंकड़ से, भूसे से या उसमें पाई जाने वाले मिट्टी के जो ढेले होते हैं उनसे हाथों के द्वारा उन्हें अलग किया जाता है, जिनकी मात्रा अनाज में बहुत ही कम होती है। अब हमारी दूसरी विधि है थ्रेसिंग। आपने खेतों अथवा खलिहानों में गेहूँ या चावल की सूखी डंडियों के गट्ठर देंगे, देखे होंगे। सूखे पौधों से अनाज को अलग करने से पहले धूप में सुखाया जाता है। जब पौधों की कटाई कर ली जाती है तो उन पौधों के जो पौधे जो होते हैं उन पौधों को जो है धूप में बहुत देर तक सुखाया जाता है, ताकि उनका जो अनाज है और उनकी जो पत्तियाँ हैं, डंठल है, वो सब क्या हो जाए, अच्छे से सूख जाए। प्रत्येक सूखे पौधे की डंडी पर अन्न कण लगे होते हैं। खेतों में रखे सैकड़ों गट्ठों पर लगे अन्न कणों की संख्या की कल्पना कीजिए। अब खेत में जो अन्न पड़ा है, यानी जो पेड़ पड़े हैं जिसमें कि अनाज के दाने लगे हैं, तो हमें पता है कि एक ही पौधे में उसकी जो कली होगी, अनाज का जो की जो फूंबी होगी, उसके ऊपर अनाज की जो संख्या होती है बहुत ज़्यादा होती है। और चावल इतना छोटा होता है, गेहूँ इतना छोटा होता है, सरसों इतनी छोटी होती है कि उसको अगर हम हाथ के द्वारा अगर चयन करने लगे, हाथों के द्वारा उसको निकालने लगे, तो उसमें बहुत अधिक समय लगेगा और ऐसा करना संभव भी नहीं होता। तो खेतों में रखे सैकड़ों गट्ठरों पर लगे अन्न कणों की संख्या की कल्पना करें तो वो बहुत अधिक होगी। किसान अन्न कणों को सूखे पौधों के इतने गट्ठरों से अनाज को कैसे पृथक करते हैं? तो जो किसान होते हैं, वो क्या करते हैं? इन अनाज के दानों को किस तरह पृथक करते हैं? आमों तथा अमरूदों को वृक्षों से तोड़ा जा सकता है, क्योंकि आम बड़े होते हैं, अमरूद भी क्या होते हैं, बड़े होते हैं, उनको वृक्ष से तोड़ना आसान होता है। परंतु अन्न कण आम और अमरूदों की तुलना में बहुत ही क्या होते हैं, छोटे होते हैं, इसीलिए इनको इनकी डंडियों से तोड़ना असंभव होता है। अन्न कणों को उनकी डंडियों से पृथक की कैसे पृथक किया जाता है? सूखे पौधों की डंडियों से अन्न कणों तथा अनाज को पृथक करने के प्रक्रम को हम क्या कहते हैं? थ्रेसिंग कहते हैं। इस प्रक्रम में डंडियों को पीट कर अन्न कणों को पृथक किया जाता है। किसी थ्रेसिंग का कार्य बैलों की सहायता से किया जाता है। अत्यधिक मात्रा के अन्न कणों को डंडियों से पृथक करने के लिए थ्रेसिंग मशीनों का उपयोग भी किया जाता है। जिस तरह से आपको चित्र में दिख रहा है कि यह व्यक्ति यानी किसान जो है, इसके पीछे देखो ढेरों अनाज की गट्ठर जो है पड़े हैं। अब इतने सारे अगर पौधों में से यह गेहूँ के दानों को निकालने लगा तो इसके सालों बीत जाएँगे, क्योंकि एक ही पौधे में गेहूँ के कई हजारों कण, हजारों दाने होते हैं, जिन्हें हाथों के द्वारा निकालना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इस भूसे से या इस पौधे से अनाज के दानों को अलग करना क्या कहलाया था? थ्रेसिंग। और इसको देखो, ये जो एक पौधा लेगा और पत्थर पे इसको फिर ज़ोर ज़ोर से क्या करते हैं, पटकते हैं। पटकने पश्चात देखो ये अन्न के दाने क्या हो गए, अलग हो गए, है ना। और ये अन्न के दाने यहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं। अब ये तो हो गया थ्रेसिंग का काम, यानी भूसे से अनाज के दानों को पृथक करना क्या कहलाता है, थ्रेसिंग का कार्य कहलाता है। लेकिन अब ये जो थ्रेसिंग का कार्य हुआ, इसमें से ये जो अनाज के कण यहाँ गिरे, इसमें कुछ भूसे के जो पत्तियाँ हैं, जो लकड़ी के कण, लकड़ी की डंडियाँ हैं, वो रह जाती है। अब इनको किस विधि के द्वारा पृथक किया जाता है? उसको निष्पावन विधि के द्वारा क्या किया जाता है, पृथक किया जाता है। सूखे रेत तथा लकड़ी के बुरादे अथवा सूखी पत्तियों के पाउडर का एक मिश्रण बनाइए। हमें क्या क्या लेनी है? रेत लेनी है, लकड़ी लेनी है, बुरादा लेना है, सूखी पत्तियाँ लेनी है। अब इनका एक मिश्रण बनाना है। अब इस मिश्रण को, को अब प्लेट अथवा समाचार पत्र के ऊपर रखना है। मिश्रण को ध्यान से देखिए, क्या आप दोनों अवयवों को आसानी से पृथक कर सकते हैं? अब इनको अगर हमें कोई पृथक करने को कहे तो वो आसान नहीं होगा, क्योंकि उसमें मिट्टी भी है, सूखी पत्तियाँ भी है, है ना। और अगर हम भार वगैरह देखें तो उसमें से रेत के कण तो थोड़े भारी होंगे, बाकी सूखी हुई पत्तियाँ और लकड़ी का बुरादा क्या होगा, हल्का होगा। दोनों अवयवों के कणों का माप समान नहीं है। क्या हस्त चयन द्वारा इन अवयवों को पृथक करना संभव है? अब आप इस मिश्रण को खुले मैदान में ले जाइए तथा किसी ऊँचे समतल स्थान पर खड़े हो जाइए। मिश्रण को प्लेट में अथवा समाचार पत्र पर रखिए। जिस प्लेट अथवा समाचार पत्र पर मिश्रण रखा है उसे पकड़कर हवा में कंधे की ऊंचाई तक ले जाकर थोड़ा सा टेढ़ा कीजिए ताकि मिश्रण धीरे धीरे नीचे फिसले।
क्या दोनों अवयव अवयव रेत अथवा बुरादा एक ही स्थान पर गिरते हैं? तो नहीं गिरेंगे, क्योंकि रेत क्या होती है? भारी होती है, जबकि लकड़ी का बुरादा और सूखी पत्तियाँ क्या होंगी? हल्की होगी, जो कि वायु के द्वारा उड़कर, वायु द्वारा दूर उड़कर क्या कर जाएँगी? गिर जाएगी। ठीक है, क्या वायु मिश्रण के दोनों अवयवों को पृथक करने में सफल हुई? तो वायु के द्वारा जब किसी हल्के व भारी मिश्रण को पृथक किया जाता है तो इस विधि को निष्पावन विधि कहते हैं। मिश्रण के अवयव को इस प्रकार पृथक करने की विधि निष्पावन विधि कहलाती है। निष्पावन का उपयोग पवनों तथा वायु के झोंकों द्वारा मिश्रण से भारी हल्के अवयवों को पृथक करने में किया जाता है। साधारणतः किसान इस विधि का उपयोग हल्के भूसे को भारी अन्न कणों से पृथक करने के लिए करते हैं। आपने भी अपने घर में अपनी माताजी को देखा होगा कि वो इस तरह से, जिस तरह से ये महिला एक स्टूल पे चढ़कर खड़ी है और कंधे से ऊपर इस छाजले के द्वारा अन्न के कणों को क्या कर रही है, तिरछा करके गिरा रही है। और किस तरफ़ गिरा रही है, जिस तरफ़ हवा की दिशा है उस तरफ़ वहाँ खड़ी हो गई और इसको गिरा रही है। तो हम देखेंगे जो अनाज के कण है वो तो क्या होते हैं, भारी होते हैं, जबकि जो भूसा होता है वो क्या होता है, हल्का होता है। तो जब हवा की दिशा भी इस तरफ़ है तो ये जो भूसा है हवा के साथ क्या हो जाएगा, उड़कर दूसरी जगह इकट्ठा हो जाता है और अनाज के कण भारी है इसलिए वो नीचे की ओर क्या हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाता है। इस तरह से अनाज और भूसे को हम क्या करते हैं, निष्पावन की विधि के द्वारा पृथक करते हैं। तो हमने आज पदार्थों के पृथक करने की तीन विधियों के बारे में पढ़ा, हस्तचयन विधि, थ्रेसिंग और निष्पावन विधि। और और भी जो विधियाँ हैं पदार्थों को पृथक करने की, उसके बारे में हम अगले भाग में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।